चलिए भाई साहब, good morning, good afternoon, good evening. Start कर रहे हैं भाई हम अपना लेक्चर आज का। जल्दी जल्दी आ जाओ भाई, जल्दी जल्दी आ जाओ। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करके लाइक कर दिया करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाए। और साथ ही साथ वीडियो के बाद कमेंट वमेंट करके बताना। सो गाइज आज का हमारा टारगेट क्या है? आज का हमारा टारगेट है कि हम पहले तो मिक्स्ड इकोनॉमी वाला जो पार्ट है, मिक्स्ड इकोनॉमी वाला पार्ट खत्म करेंगे, सो that हमारा जो पूरा का पूरा फर्स्ट चैप्टर है, पूरा का पूरा फर्स्ट चैप्टर आज हमारा वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। एंड आफ्टर दैट हम थोड़ा बहुत आप लोगों के साथ जो ये जो फर्स्ट के बी का पार्ट है उसका रिवीजन कर लेंगे कि आप लोगों के दिमाग में ये चीज़ वापस से अच्छे से बैठ जाए, तो इसकी थोड़ी थोड़ी हम रिवीजन कर लेंगे, ठीक है, ताकि ये चीज़ आपके पूरे दिमाग में बैठ जाए। और उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। बट जब तक हम ने-, जब हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर देंगे तब आपका काम पहले ये रहेगा कि जैसे आज ये चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है तो इसके जो एमसीक्यूज है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, एमसीक्यूज है, वो आप क्या कर लो, पूरे के पूरे अच्छे तरीके से सॉल्व कर लो। तो सर उसमें डाउट्स आएंगे तो क्या करेंगे सर हम? कोई दिक्कत नहीं, आने दो डाउट्स, कितने डाउट्स आते हैं, मैं बैठा हूँ, सारे डाउट्स मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है, एक एक डाउट्स हम सॉल्व करेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ना एक चीज ऑलवेज समझ लो कि एमसीक्यू पहले खुद से सॉल्व करना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक काम करते हैं, मैं ना आपको थोड़ा सा ना एमसीक्यू सॉल्व करने का पहले तरीका बता देता हूं ताकि आप लोगों के दिमाग में वो चीज़ बैठ जाए, फिर हम मिक्स्ड इकोनॉमी पढ़ते हैं और फिर हम क्या करेंगे, रिवीजन। तो वैसे भी हम लोगों को जो कल का पढ़ा हुआ है वो भी हम रिवाइज आज ही करेंगे, तो पहले हम मिक्स्ड इकोनॉमी पढ़ लेंगे, उसके बाद पूरी रिवीजन एक साथ ही कर लेंगे, ठीक है। सॉरी, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। देखो तुम लोग क्या गलती करते हो, तुम लोग ऐसे जो बच्चे लोग होते हैं वो लोग एमसीक्यू सॉल्व करने में क्या गलती करते हैं, वो लोग करते हैं कि भाई वो चाहते हैं कि जो टीचर है, जो मास्टर है, वो एमसीक्यू सॉल्व करवाते और हम वो एमसीक्यू सॉल्व कराते कराते ना एक एक एमसीक्यू को देखते रहे, सुनते रहे और वही हम लोग क्या करें, टिक करते जाए। मतलब मैं पढ़ाते जा रहा हूँ पूरे एमसीक्यूज, लाइन से मैंने 100 एमसीक्यूज पढ़ा दिया, तुम लोगों ने वो सुन लिया, तुम लोगों को एकदम मजा आ गया, तुम लोगों को ऐसा लगा कि भाई हमको तो सारे एमसीक्यूज जम गए, हमको तो पूरे एमसीक्यूज आ गए, जबकि ऐसा नहीं है, जबकि ऐसा हुआ ही नहीं। मैं जब अगर कोई भी क्वेश्चन तुमको समझा के बता दूंगा तो ऑटोमेटिकली वो चीज तो तुमको समझ आ ही जाएंगी ना, बट उसमें तुम्हारी क्या काबिलियत हुई, उसमें तो मैंने तुमको पूरा का पूरा पढ़ा, एमसीक्यू सॉल्व करवा के दिए ना। तो ये जो रास्ता होता है ना, ये तरीका जो होता है एमसीक्यू सॉल्व करने का, ये सबसे गलत तरीका होता है। इससे मेरा तो फायदा हो जाएगा कि बच्चे मेरी वाहवाही करेंगे, अरे क्या बात है सर ने पढ़ा दिए, अरे क्या बात है सर ने पढ़ा दिए, पूरे एमसीक्यू करा दिए, बोले कोई टेंशन नहीं हमारे को। लेकिन मैं गारंटी, गारंटी से बोलता हूं कि तुम लोग खुद से कभी फिर एमसीक्यू सॉल्व नहीं कर पाओगे। फिर तुम्हारे अंदर वो चीज डेवलप ही नहीं होंगी कि तुम थ्योरी पढ़ के, कंटेंट समझ के एमसीक्यूज खुद से क्या कर पाओ, सॉल्व कर पाओ।
और same applies in practical subjects also, जहां पे एमसीक्यू रहते हैं। सो, तरीका क्या होता है एमसीक्यू सॉल्व करने का, जो बेस्ट तरीका है, ध्यान से सुन लो, मैं अभी एक ही बार बता रहा हूं, फिर हर चैप्टर में ये चीज नहीं बोलूंगा। अरे गेटिंग my point बच्चा? तो सबसे बेस्ट तरीका होता है कि जैसे हमने पढ़ लिए क्लास में, कंटेंट पढ़ लिए, चैप्टर हमने पढ़ लिए, उसके बाद तुम लोग क्या करो, वही चैप्टर को पहले खुद से पढ़ लो और उसको जैसे मैं रिवाइज करवाता हूँ वैसे रिवाइज कर लो। मतलब पहले तुमने क्लास में मैंने तुमको पढ़ा के दिया, फिर तुमने घर में उसको पढ़े और उसका एक बार रिविजन कर लिए। आफ्टर that तुम क्या करना चालू कर दिए, खुद से एमसीक्यू सॉल्व करना चालू कर दिए, खुद से, सेल्फली। अब इसमें यह भी हो सकता है कि तुमको 100 एमसीक्यूज दिए हुए हैं तो 50 जमे, 50 ना जमे, 40 जमे, 60 ना जमे, 60 जमे, 40 ना जमे, 70 जमे, 30 ना जमे, मतलब there are very बहुत सारे कॉम्बिनेशन। किसी को हो सकता है 20 जमे, 80 ना जमे, तो ऐसे बहुत सारे कॉम्बिनेशन पॉसिबल है। लेकिन जब तुम खुद से सॉल्व कर रहे हो और तुमको क्वेश्चंस नहीं जम रहे हैं तो तुमको ये समझ में आएगा, ये चीजें क्लियर होंगी कि मेरी गलती कहां पे हुई पढ़ने में, मैंने क्या चीज प्रॉपरली नहीं पढ़ी। तो तुम लोग पहले ये चीज करो कि एमसीक्यूज पहले खुद से सॉल्व करो और उसमें ये देखो कि तुमको वो जो एमसीक्यूज है वो क्यों नहीं जम रहे। एक बार ना वो जो एमसीक्यू आया है उससे रिलेटेड कंटेंट मैं एक बार पहले जाके पढ़ लेता हूं और फिर देखता हूं कि वो कंटेंट पढ़ने के बाद ये एमसीक्यू मेरे को क्यों नहीं जमा, मेरे को क्यों नहीं ये याद आया, इसका मतलब मेरे को क्यों नहीं समझा, मैं क्यों नहीं सॉल्व कर पाया। और मान लो फिर भी नहीं जम रहा है तो मैं हूं ना, फिर मेरे से तुम लोग क्या पूछो, डाउट्स पूछो। तो उससे ये होगा कि तुम लोग नए एमसीक्यू सॉल्व करने की काबिलियत अपने अंदर डेवलप कर लोगे, फर्स्ट टाइम एमसीक्यू सॉल्व करने की काबिलियत अपने अंदर डेवलप कर लोगे। Are you getting my point? Otherwise अगर मेरे को करवा के देना है तो मेरे लिए तो बहुत छोटी सी बात है, वो फटाफट फटाफट मैं करवा दूंगा, समझा भी दूंगा, बट तुम्हारा उसमें फायदा नहीं होगा, उल्टा क्या हो जाएगा, नुकसान। सो, सबसे पहले खुद से सॉल्व करो, डाउट्स देखो क्या आते हैं, क्या एमसीक्यू जम रहे हैं, क्या नहीं जम रहे हैं। कोई बात नहीं, 20 जमे, 50 जमे, 100 में से जितने भी एमसीक्यूज होंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, that is irrelevant matters, वो बहुत इररिलेवेंट बातें हैं। पहली बार में कोई तुम भगवान नहीं हो कि तुमको सब चीज जम जाएंगी, बट तुमको खुद की गलतियां समझ में आएंगी और अगर वो ऐसे एमसीक्यू सिर्फ पेपर में आते हैं तो तुम्हारी वहां पे बिल्कुल भी क्या नहीं होंगी, गलतियां नहीं होंगी। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट, एमसीक्यू सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, एमसीक्यू सॉल्व किस तरीके से करे जाते हैं, हम किस तरीके से एमसीक्यू सॉल्व करें सर? तो मैंने आपको बताया कि पहले आप पढ़ लो, पढ़ने के बाद फिर आप क्या सॉल्व करना चालू करो, एमसीक्यूज। ऐसा नहीं कि थोड़ा पढ़े फिर थोड़े एमसीक्यू सॉल्व करे, थोड़ा पढ़े, नहीं, पहले प्रॉपरली पूरा चैप्टर अच्छे से कर लो, चैप्टर अच्छे से तसल्ली से पढ़ लो, रिवाइज कर लो, फिर एमसीक्यूज पूरे के पूरे एक साथ क्या करो, सॉल्व करो। और दूसरा, उसमें सॉल्व करने का तरीका कैसा होना चाहिए, जो आप लोग करते हो वो तो एकदम कहीं ना, ऐसा अगर करते हो आप लोग तो ये तो आप अपने आप से धोखा कर रहे हो।
फिर आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, फिर आप चार्टेड अकाउंटेंसी की पढ़ाई नहीं कर रहे हो, ठीक है, प्रोफेशनल चार्टेड अकाउंटेंसी या बाकी C M A, C S जो भी आप पढ़ाई करते हो अपनी, बेसिकली अपनी, अ, पढ़ाई जो प्रोफेशनल एग्जाम्स की होती है, तो आप फिर अपनी प्रोफेशनल एग्जाम्स की तैयारी नहीं कर रहे, आप सिर्फ अपने आप को मना रहे हो कि मेरे को सब आता है, है ना, जबरदस्ती कर रहे हो आप। अगर आप जो मैं तरीका बता रहा हूँ ऐसे करते हो तो, मतलब कुछ बच्चे क्या करते हैं, मैंने ये चीज़ बहुत नोटिस करी है, उनने जैसे एमसीक्यूज लेके बैठे, question number 1, the meaning of word economics is most closely connected with the word extravagant, scarce, unlimited, restricted. मैंने इकोनॉमिक्स का जो वर्ड है वो किसके साथ ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड है? यार मेरे को क्या लगता है ना, इसका आंसर स्केयर होना चाहिए। अच्छा स्केयर होना चाहिए, मेरे को ऐसा लगता है। ये करे, अच्छा फर्स्ट का एक, एक हो गया स्केयर, फर्स्ट का ना चेक करता, फर्स्ट का आंसर 1 का बी है, ओके। अब 1 का बी देख रहा हूं मैं, 1 का आंसर बी है, ओके। अब 1 का बी देखते देखते ना तुम्हारी नजर बाजू वाले पे चली जाती, तुम कितना भी रोकने की कोशिश करो, कंट्रोल करने की कोशिश करो, हे अपने को सेकंड नहीं देखना है, हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं वो छप ही जाता कि बाजू का आंसर कहीं ना कहीं सी दिख ही रहा था। फिर हम जब नीचे जाते ह्यूमन वांट्स are, तो हमारा डायरेक्टली दिमाग वो सी वाले ऑप्शन पे ही जाता है, अनलिमिटेड। हमको तो लगता हमको आ गए, क्या बात है, बोले मेरे को एमसीक्यू पूरे जम गए, बोले human wants are unlimited, answer क्या है सी। देख तो एक बार वापस से चेक करते, फिर जाएंगे पीछे, अच्छा सी है, ओके, बाजू वाले ए पे नजर चली गई। तो तुम ऐसा अगर हर क्वेश्चंस के बाद पीछे जा जाके आंसर चेक करोगे तो इससे ये होगा कि तुम अपने आप से धोखा कर रहे हो। चाहे तुम कितने भी ईमानदार, तुम भले ना देखो वाला, बाजू वाला क्वेश्चन, लेकिन कई बार 99.99% केसेस में वो दिख जाता है और वही आंसर तुम्हारे दिमाग में घूमता है। सो तुमको नहीं भी आने वाले क्वेश्चन का आंसर भी कई बार आ जाता है, ये इसी वजह से क्योंकि तुम्हारे को कहीं ना कहीं वो आंसर दिख गया था, तो तुम्हारे बैक ऑफ माइंड में वो चीज बैठ गई है, तो तुमको नहीं भी क्वेश्चन का आंसर आते हुए भी कई बार क्वेश्चन का आंसर जम जाता है। बट ये चीज तुम बहुत बड़ी क्या करते हो, मिस्टेक्स करते हो, जो जो रिजल्ट्स कम आते हैं ये कहीं ना कहीं ये भी एक वन ऑफ the चीज उसके अंदर बहुत ज्यादा हद तक क्या करती है, मैटर करती है। तो सर फिर हमने कैसा करना चाहिए? कोई नहीं, तुम सिंपली एक काम करो, तुम स्लॉट लेके बैठो। स्लॉट बोले तो मैं एक टाइम पे 50 एमसीक्यू सॉल्व करूंगा, या टाइम तुम्हारे पास अभी कम है, मैं एक टाइम पे 20 एमसीक्यू सॉल्व करूंगा, और बुक में बिल्कुल टिक नहीं करने का, यानी बुक में ये ऐसा मार्किंग मारने का ही नहीं कि फर्स्ट का बी है हमने यहाँ पे टिक कर दिए, फर्स्ट का बी है ना, ऐसा गंदगी करने का ही नहीं, ना पेन से ना पेंसिल से।
यानी टारगेट सेट कर लो कि मेरे को 20 एमसीक्यू सॉल्व करने हैं, और वो 20 एमसीक्यूज को आपको जब सॉल्व करोगे तो एक कागज साथ में लेके बैठो और उस कागज पे क्वेश्चन नंबर 1 बी होना, B, question number 2 C, question number 3 A, question number 4 नहीं जमा, कोई बात नहीं, आगे देखेंगे, 5 नहीं जमा, कोई बात नहीं, 6 बी, सेवेंथ ए, ऐसे कागज पे लिखते चलो जैसे आप पेपर में करने वाले हो एक्चुअली में, वैसा करते चलो। एक कागज पेपर लो, उसके ऊपर वो चीज क्या करो, ऑप्शंस लिखते जाओ, आंसर लिखते जाओ, और जब आपके 20 30 50 हो जाए तो फिर उसको एक साथ क्या करो, चेक कर लो पीछे से कि वो सही है या गलत है। और मान लो अगर कोई क्वेश्चन गलत हो गया है तो वो गलत क्यों हुआ है, मैंने ऐसा क्यों सोचा और आंसर ऐसा क्यों होना चाहिए। क्योंकि जब आप कोई क्वेश्चन को गलत करते हो इसका मतलब आपका कंसेप्ट वहां पे कहीं ना कहीं हिला हुआ है। यानी जब कोई एमसीक्यू आपसे गलत होता है तो वहां पे एक चीज ऐसी रहती है कि वो वो क्वेश्चन शायद आपको आता था, बट कहीं ना कहीं आपका वो जो कंसेप्ट है वो प्रॉपरली क्लियर नहीं हो पाया। वो कंसेप्ट आपने या तो प्रॉपरली पढ़ा नहीं है, या क्लास में पढ़ाते समय सुना नहीं है, या वो कंसेप्ट आपका प्रॉपरली क्लियर नहीं है, तभी आपने उसका ऑप्शन गलत सिलेक्ट करा। ऐसा नहीं है कि आपको वो कंसेप्ट आता ही नहीं, नहीं आपको आता है बट वो गलत आता है, यानी प्रॉपरली नहीं समझा है। सो नहीं आता ये एक बार का चल जाएगा, लेकिन अगर कोई चीज गलत हो रही है तो वो चीज के ऊपर काम करना बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है, क्योंकि गलत चीज के ऊपर 1.25 मार्क्स कटेंगे, छोड़ दिया अगर क्वेश्चन तो उसके ऊपर सिर्फ एक ही मार्क्स कटेगा, यानी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। सो ऑलवेज ट्राई कि कहां पे मेरी जो गलती हो रही है वो एमसीक्यू मैंने गलत सॉल्व कैसे करा, क्यों मैंने ऐसा सोचा, इसका तो आंसर ये होना चाहिए था। इसके ऊपर एनालिसिस करो, सोचो। बट ये कब, जब आपने एक बार पहले 20-50 जो स्लॉट आपने सिलेक्ट करे, उतने नंबर ऑफ एमसीक्यूज आपने सॉल्व कर लिए, उसके बाद अपनी गलती वाले एमसीक्यूज को क्या करो, एक तो उसको अलग से मार्क करके रखो स्टार स्टार कि मेरे यहाँ पे गलती पहले हुई थी, ताकि सेकंड टाइम जब मैं पढ़ूंगा तो ये एमसीक्यूज को एक बार वापस से मैं चेक करूंगा कि अब मेरे को जम रहा है कि नहीं। नहीं जब मैं सेकंड टाइम, एक तो पहले वो गलत क्यों हुआ वो ढूंढो, तो उसके बाद ये मालूम पड़ जाएगा आपको गलत क्यों हुआ, तो आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है। थर्ड थिंग, उसको स्टार मार्क करके रखो। स्टार मार्क करके रखोगे तो उससे फायदा ये होगा कि सेकंड टाइम आप जब सॉल्व कर रहे हो उसको, तो फिर आप ये चेक करना कि आपको वो जम जाता है या नहीं जमता है। सेकेंड टाइम जब आप सॉल्व करोगे, एक महीने बाद, 15 दिन बाद, 20 दिन बाद, डेढ़ महीने बाद जब आप सेकंड रिवीजन करोगे, तब आप उसको जब सॉल्व करोगे तब आपको ये चीज़ देखना है कि वो आपको जम रहा है या नहीं जम रहा है। अगर वो आपको जम रहा है सेकेंड टाइम, इसका मतलब आपका फर्स्ट टाइम में क्या क्लियर हो गया था, कंसेप्ट क्लियर हो गया था, अब पेपर में भी वो एमसीक्यू आएगा तो आपको जम जाएगा। लेकिन अगर आपको सेकेंड टाइम में नहीं जम रहा है तो फिर आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि आपका कंसेप्ट कहीं ना कहीं वाला क्लियर नहीं है। Are you getting my point? ये बातें बहुत जरूरी है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए। ये जो आधे लोग, आधे से ज्यादा लोग दिमाग में बैठा लेते हैं चीजें, मैं इतना लंबा चौड़ा भाषण क्यों दे रहा हूं, क्योंकि बहुत लोग इसी वजह से फेल होते हैं।
और सेम चीज अप्लाइज टू जो क्वेश्चन नहीं जमा, कि वहां पे भी चेक करो क्यों नहीं जम रहा है, वो कंसेप्ट क्यों नहीं जमा मेरे को, वो क्यों नहीं आता है, और उसको भी स्टार मार्क करके रखो ताकि वो आपको नेक्स्ट टाइम काम आए। And last thing, last thing जो आपके दिमाग में होनी चाहिए, जो मैंने ये बोला कि ऐसे टिक नहीं करेंगे। अब यहाँ तो मैं इसको मिटाऊंगा तो ये अच्छे से मिट जाएगा, सेकेंड टाइम मेरे को मालूम नहीं पड़ेगा कि मेरा आंसर क्या था। लेकिन आपको ही मालूम है कि अगर आप अपने बुक में, कॉपी में जब अगर कोई भी ऑप्शंस को टिक कर देते हो पेन से या पेंसिल से भी करते हो, पेन से कर दोगे तो वो एमसीक्यूज खत्म हो गए, खराब हो गए पूरे के पूरे। सेकेंड टाइम उसको आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे क्योंकि आंसर सारे टिक रहेंगे, तो कहाँ से आप उसको दोबारा सॉल्व कर पाओगे, तो मतलब ही नहीं आता। ठीक है, पेंसिल से करते हो तो सेकेंड टाइम जब आप उसको मिटाते भी हो ना, कितना भी मिटाने की कोशिश कर लो, कितना भी मिटा लो, कितना भी मिटा लो, कहीं ना कहीं वो या तो प्रिंट थोड़ा सा फेड हो जाएगा, लाइट लाइट हो जाएगा, या वो जगह थोड़ी लाइट हो जाएंगी, फट जाएंगी, या वो पूरी तरीके से मिटेगा नहीं। तो उससे पता है क्या होता है, जब हम सेकेंड टाइम वही वाला एमसीक्यू सॉल्व करते हैं ना, सो हम लोगों को ऑटोमेटिकली आंसर दिख जाता है, और हमारी जो पहले की मेमोरीज है ना, वो पहले की मेमोरीज पूरी ताज़ा हो जाती है कि इसका आंसर बी था, इसका आंसर ए था, है ना। हमारा कंसेप्ट क्लियर नहीं है, लेकिन क्योंकि वहां पे वो मार्किंग दिख रहा है कहीं ना कहीं, वो मार्क एमसीक्यू दिख गया कहीं ना कहीं, उस वजह से हमको ऐसा लग रहा है कि मैं सही हूं, मेरे को आता है, जबकि तुमको नहीं आता है। तो बेस्ट तरीका है कि ऑलवेज ये एमसीक्यूज की शीट को नया का नया ही रहने दो, आप यहाँ पे टिक ना करो, नॉर्मल पेज लेके बैठो और उस पर देख के क्या करो, सॉल्व करो। और पीछे बार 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 क्वेश्चंस का आंसर देखने की जरूरत नहीं है। स्लॉट सिलेक्ट करो, 20 30 50 व्हाटएवर आपकी कैपेसिटी है उतना सिलेक्ट करो और उसको सॉल्व करो। पहले टाइम आपको ये करना है। सेकेंड टाइम में हम फिर टाइम मैनेजमेंट को भी ध्यान में रखेंगे कि कितने टाइम में कितने एमसीक्यू सॉल्व होते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आपको और, और बताऊंगा आगे के चैप्टर्स में, बट अभी फर्स्ट चैप्टर में जितनी मैंने चीज़ें बताई है इसको प्लीज़ I request इसी तरीके से करो, तब आप लोगों के कंसेप्ट भी क्लियर होंगे, आपको जो क्वेश्चन नहीं जमे वो बातें भी आएंगी, और कोई दिक्कत नहीं है अगर कोई चीज़ नहीं जमती है तो अभी गलती पता चल जाएंगी, अभी मालूम पड़ जाएगा, या तो मेरे से या तो खुद से क्लियर हो जाएंगी वो चीज़, या तो मैं आपको उसका आंसर बता दूंगा या आप खुद पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएंगी। कोई तुम पहले चैप्टर पढ़ते बार बार भगवान नहीं बन जाओगे कि हर चीज़ तुमको जमेंगी। और मान लो तुमको ज़्यादा एमसीक्यू जम भी जाते हैं तो don't get over confident कि भाई हमको सब आता है, ऐसा नहीं, ना अंडर होना ना ओवर होना, नॉर्मल लेवल पे चलना, सो that तुम लोग इजीली सब्जेक्ट को क्या कर पाओगे, पढ़ पाओगे। गाइज मैंने सीपीटी हमारे टाइम पे हुआ करता था, पूरा का पूरे सब्जेक्ट्स एमसीक्यू हुआ करते थे, एंड I remember मैंने डिस्टिंक्शन स्कोर किया था डिस्टिंक्शन स्कोर किया था सीपीटी में just because of this strategies. और कई बच्चों को फेल होते हुए देखा है मैंने इतने सालों में, 10 साल से पढ़ा रहा हूँ, इतने सालों में उसका कहीं ना कहीं एमसीक्यू एग्जाम्स में उसका कहीं ना कहीं रीजंस ये सब चीज़ें हैं कि वो सिर्फ अपने आप को मनाने के लिए, अपने आप को बेवकूफ़ बनाने के लिए चीज़ें सॉल्व करते हैं, पढ़ते हैं, जबकि कंसेप्ट क्लियर करना ज़्यादा रिलीवेंट है, हमको नहीं आता है तो उसको सीखना ज़्यादा रिलीवेंट है रैदर देन अपने आप को मना लेना, नहीं मेरे को सब आता है, मेरे को सब आता है। Are you getting my point? इसीलिए इतना लंबा चौड़ा भाषण दिया, ये काम की चीज़ है आपके लिए, ठीक है। Are you getting my point? खैर आप लोग सॉल्व कर लेंगे ये पहले, ठीक है, फिर हम बात करेंगे इससे रिलेटेड डाउट्स की, कोई दिक्कत नहीं है, पूरे डाउट्स लेंगे। अब लास्ट चीज आ जाती है भाई साहब, वो आ जाती है मिक्स्ड इकोनॉमी। हमने कैपिटलिस्ट इकोनॉमी पढ़े, हमने सोशलिस्ट इकोनॉमी पढ़े, हमने दोनों इकोनॉमीज के, अ, अंदर सॉल्यूशंस भी पढ़े कि क्या सॉल्यूशन है किस चीज को, जो सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स है चार, what to produce, how to produce, for whom to produce, and last thing what provisions are made for the economic growth. हमने ये सारी चीजें भी उसमें पढ़ ली। सोशलिस्ट कैपिटलिस्ट के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस सारी चीजें हमने पढ़ ली। मैंने आपको एक शॉर्ट का तरीका बता दिया है कि भाई जो भी कैपिटलिस्ट के मेरिट है वही सोशलिस्ट के क्या होंगे, डीमेरिट होंगे। जो ही कैपिटलिस्ट के डीमेरिट है वही सोशलिस्ट के क्या होंगे, मेरिट्स होंगे, क्योंकि दोनों एक दूसरे से बिल्कुल रिवर्स है, अपोजिट्स है। Are you getting my point? तो जब दोनों एक दूसरे से बिल्कुल रिवर्स और अपोजिट है, सो बट ऑब्वियस सी बात है कि कहीं ना कहीं जो आपको चीजें देखनी है, कहीं ना कहीं जो आपकी चीजें है, समझ में आ रही बात, एज इन क्या डीमेरिट और मेरिट्स है, वो आपको अच्छे से इस डिबेट के फॉर्म में क्या हो जाए, समझ आ जाए। नहीं तो आप अगर उसको अलग करोगे, इसको अलग करोगे, सो याद तो शायद रह जाएगा बट कंपैरिजन कभी समझ में नहीं आएगा। Are you getting my point? और उन दोनों का मिलाप is nothing but mixed economy, जो मैंने कल आपको बोला था पढ़ के आना, आपने पढ़े होंगे। आओ अभी हम देखते हैं what are the characteristics of mixed economy. अच्छा, India is an example of mixed economy. ये ऐसी टाइप की इकोनॉमीज है जहां पे प्राइवेट सेक्टर को भी पावर है, प्राइवेट सेक्टर भी एग्जिस्ट करता है, और साथ ही साथ गवर्नमेंट सेक्टर जिसको हम पब्लिक सेक्टर करके बुलाते हैं, पब्लिक एंटरप्राइज जब भी वर्ड आता है ना तो बच्चे उसको कंफ्यूज हो जाते हैं, उसको बच्चे पब्लिक लिमिटेड कंपनीज मान लेते हैं, कंपनीज एक्ट व कंपनी लॉ वगैरह कहीं तो भी तुम पढ़े होंगे, ठीक है, private limited company, public limited company. मैं पब्लिक लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सेक्टर्स की बात कर रहा हूं। और जब मैं बात कर रहा हूं प्राइवेट सेक्टर की, तो प्राइवेट सेक्टर के अंदर पब्लिक लिमिटेड कंपनीज भी आ गई, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज भी आ गई। वापस से बोल रहा हूं, प्राइवेट सेक्टर की बात अगर मैं कर रहा हूं तो प्राइवेट सेक्टर के अंदर पब्लिक लिमिटेड कंपनीज भी आ गई, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज भी आ गई।
Are you getting my point? और पब्लिक एंटरप्राइजेस का मतलब वो होता है जो गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस होती है, जो गवर्नमेंट रन करती है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती है, they are called as public enterprises. समझ में आई बात? तो don't get confuse with private public वाला पार्ट, ठीक है। प्राइवेट मतलब जो प्राइवेट सेक्टर रन करता है, मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस, भले ही वो पब्लिक लिमिटेड है लेकिन वो एक प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन है, उसको प्राइवेट सेक्टर आम जनता रन करती है, गवर्नमेंट रन नहीं करती है। समझ में आ रही बात? और कुछ सेक्टर जो गवर्नमेंट रन करती है उनको क्या बोला जाता है? Public sector enterprise. तो यहाँ पे दोनों का एग्जिस्टेंस होता है, there is a coexistence of private and public enterprise in the mixed economy, ठीक है। There is a coexistence of both private and public sector. Thus in mixed economy there are three sectors of industries. Mixed economy में कायदे से देखा जाए तो तीन टाइप की इंडस्ट्रीज रहती है। पहली private sector, second public sector and lastly controlled और जॉइंट सेक्टर। लास्टली कंट्रोल और joint sector, sorry my mistake, control नहीं, कंबाइंड और जॉइंट सेक्टर। कंबाइंड और जॉइंट सेक्टर का मतलब हो गया कि कई कई ऑर्गेनाइजेशंस में प्राइवेट कंपनीज और as in private as in private sector और पब्लिक सेक्टर दोनों मिलके गवर्नमेंट और पब्लिक, पीपीपी बोला जाता है उसको, पब्लिक प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप, ठीक है, पीपीपी ट्रिपल पी मॉडल बोला जाता है, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप, मतलब जहां पे गवर्नमेंट सेक्टर भी और प्राइवेट सेक्टर मिलके क्या करते हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन को रन करते हैं, उस टाइप की कंपनीज को बोला जाता है जॉइंट सेक्टर या combined sector. Are you getting my point? और अगेन जब मैं मिक्स्ड इकोनॉमी की बात करता हूं तो again mixed economy is also planned economy. Mixed economy is a planned economy. Mixed economy को भी आप क्या बोलते हो? प्लान्ड इकोनॉमी बोलते हो। That is government is a dear, has a dear and definite economic plan. Government के पास एक डियर और डेफिनेट है ना, proper, dear as in proper और डेफिनेट इकोनॉमिक क्या होता है, प्लान होता है, इसीलिए इसको प्लान्ड इकोनॉमी बोला जाता है। Public sector enterprise has to work according to the plan and to achieve the objectives laid down. मतलब गवर्नमेंट ने जो प्लान बनाया है वो प्लान के तौर पे ही public sector economy, public sector enterprises को क्या करना पड़ता है, काम करना पड़ता है। सर प्राइवेट सेक्टर भी उनके तौर पे ही काम करेगा क्या? नहीं, प्राइवेट सेक्टर अपने हिसाब से काम करेगा, लेकिन जो प्लान इकोनॉमी में बनाया जा रहा है, ठीक है, इकोनॉमिक प्लान बनाया जा रहा है, डेफिनेट इकोनॉमिक प्लान बनाया जा रहा है, तो उसको अचीव करना, उसको प्रॉपर, अ, अचीव करना, वो ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर काम करना, ये किसका काम हो जाता है मिक्स्ड इकोनॉमी में? पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस का। The government has to create necessary business environment for both private and public sector. Government को यहाँ पे दोनों के लिए एक प्रॉपर बिजनेस एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ता है ताकि प्राइवेट सेक्टर भी अपना बढ़िया तरीके से काम कर सके और पब्लिक सेक्टर भी अपना बढ़िया तरीके से क्या कर सके, काम कर सके। बेसिकली मिक्स्ड इकोनॉमी बनाने का पीछे इंटेंशन ये रहता है कि हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के फायदे भी उठा ले और कुछ सोशलिस्ट इकोनॉमी के फायदे भी उठा ले, ठीक है। हम एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड होके कैपिटलिस्ट भी ना बन जाए, एकदम रिजिड होके सोशलिस्ट भी ना बन जाए, दोनों का कॉम्बिनेशन चला के हम अपनी कंट्री को क्या करें, प्रॉपरली रन करें, जहां पे आम जनता का भला भी हो और बिजनेसमैन अच्छा खासा प्रॉफिट्स भी क्या कर पाए, अर्न कर पाए, जिसकी वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ भी क्या हो, फास्ट हो। Are you getting my point? तो इसीलिए ये दोनों टाइप की सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमीज को क्या किया जाता है, यहाँ पे रन किया जाता है।
Resource allocation, again resource allocation in a mixed economy is better since it attempts to combine the productive resources of capitalism and distribute justice of socialism. मतलब यहाँ पे दोनों चीजें हैं, यहाँ पे आपकी प्रोडक्टिव एफिशिएंसी भी है कैपिटलिज्म की रिसोर्सेज को बांटने के लिए प्रॉपर तरीके से, और साथ ही साथ जस्टिस भी कर रहे हैं सोशलिज्म का डिस्ट्रीब्यूट करते समय। मतलब हम यहाँ पे गरीबों का भी ध्यान रखेंगे, अमीरों का भी ध्यान रखेंगे बहुत हद तक, और साथ ही साथ, साथ ही साथ जो प्रोडक्टिव एफिशिएंसी है कैपिटलिज्म वाली, मतलब जहाँ पे प्रॉफिट ज्यादा होगा उन चीजों का भी क्या रखा जाएगा, ध्यान रखा जाएगा। Public sector enterprise may located in backward regions so that to ensure it development. Mixed economy में क्योंकि प्राइवेट सेक्टर्स क्या करते हैं, प्राइवेट सेक्टर्स वाले प्रॉफिट के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, सो वो लोग ज़्यादा बैकवर्ड एरिया में जाने की कोशिश नहीं करते। बट गवर्नमेंट को इकोनॉमी को रन करने के लिए हर रीजन को, सारे रीजन जो हमारी कंट्री में होते हैं उनको प्रॉपर तरीके से क्या करना पड़ता है, डेवलप करना पड़ता है। ऐसा ना हो जाए रीजनल इंबैलेंस ना हो जाए। रीजनल इंबैलेंस मतलब कोई रीजन बहुत ज़्यादा ही डेवलप हो गया है और कोई रीजन बहुत ही पिछड़ा रह गया है, बहुत ही बैकवर्ड रह गया है, तो उस वजह से जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस होती है, जो गवर्नमेंट रन करती है, वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज ये इंश्योर करती है कि वो बैकवर्ड रीजन्स में अपने, अ, एंटरप्राइजेस क्या करे, अपनी कंपनीज, अपनी फैक्ट्रीज क्या करे, डाले, ताकि वो रीजन्स का भी क्या हो, डेवलपमेंट हो। The government also provide subsidies and other incentives also to private enterprise to establish and develop in backward region. अच्छा, ऐसा नहीं है, देखो गवर्नमेंट यहाँ पे कोई फोर्स नहीं कर रही है, गवर्नमेंट का काम है जस्टिस करना और साथ ही साथ प्रॉफिट भी कमाने देना प्राइवेट सेक्टर को। गवर्नमेंट दोनों चीजों के ऊपर बात कर रही है। तो गवर्नमेंट बोलती है देख मैं मेरा काम करूँगी, हम मिक्स्ड इकोनॉमी में काम कर रहे हैं, हाँ हमारे जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है, जो गवर्नमेंट कंट्रोल एंटरप्राइजेस है, उनको हम बैकवर्ड रीजन में डालेंगे ताकि वो बैकवर्ड रीजन का भी क्या हो, डेवलपमेंट हो। और साथ ही साथ उसके साथ ही साथ हम प्राइवेट एंटरप्राइज को कोई फोर्स नहीं कर रहे हैं कि तुम बैकवर्ड इंडस्ट्री डालो, बैकवर्ड रीजन में इंडस्ट्री डालो। हम सोशलिज्म की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम उनको इंसेंटिव्स और सब्सिडीज देंगे अगर वो हमारी बात मानते हैं तो। तो बेसिकली पॉइंट क्या हो गया कि प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पे जोर जबरदस्ती से नहीं बुलाया जा रहा है बैकवर्ड रीजन में, अ, अपनी फैक्ट्री डालने के लिए, उनको स्कीम्स और इंसेंटिव्स का क्या दिया जा रहा है, लालच दिया जा रहा है। यानी अगेन यहाँ पे दोनों का ध्यान रखा जा रहा है कि भाई हम प्राइवेट सेक्टर को बेनिफिट देंगे सब्सिडीज और इंसेंटिव्स के फॉर्म में ताकि उनका प्रॉफिट भी मेंटेन रहे और बैकवर्ड रीजन में वो फैक्ट्री डालेंगे तो बैकवर्ड रीजन भी प्रॉपर तरीके से क्या हो, डेवलप हो। Are you getting? मतलब यहाँ पे फोर्स तो नहीं हो रहा है, जस्ट लाइक सोशलिस्ट, सोशलिस्ट के अंदर फोर्स हो जाता था क्योंकि वहाँ पे पूरा गवर्नमेंट कंट्रोल था। कैपिटलिज्म में तुम्हारी मर्जी, डालना डालो नहीं डालना तुम्हारे देखते बैठो, हम कुछ नहीं करेंगे, गवर्नमेंट कुछ इंटरफेयर ही नहीं कर रही है। बट यहाँ पे दोनों को साथ में लेके चला जा रहा है। इसी से क्या होता है, बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट होता है। तो पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि Economy, uh, which type of economy में बैलेंस्ड रीजनल डेवलपमेंट होगा? तो in case of mixed economy, क्योंकि वहां पे पब्लिक सेक्टर अपनी जो फैक्ट्रीज है वो बैकवर्ड एरियाज में डालेंगी और प्राइवेट सेक्टर को गवर्नमेंट इंसेंटिव्स देंगी ताकि वो भी वहां पे अपनी फैक्ट्रीज क्या करे, डाले, ताकि पूरे सारे रीजन्स का एक क्या हो, बैलेंस डेवलपमेंट हो। Dual system of pricing, dual system of pricing मतलब क्या? In private sector price of goods and factors of production are determined through free play of market forces and demand and supply. मतलब प्राइवेट सेक्टर जो है वो डिमांड और सप्लाई के हिसाब से अपनी प्राइसेस क्या करता है, डिसाइड करता है। वो कोई यहाँ पे ये नहीं सोचता कि भाई मेरे को भला करना है, मेरे को इसका भला करना है, मेरे को उसका भला करना है, नहीं। वो प्राइस मैकेनिज्म मतलब मार्केट फोर्स ऑफ डिमांड और सप्लाई, इसको ध्यान में रखते हुए क्या करता है, प्राइसेस डिसाइड करता है। वेयरएज जब पब्लिक सेक्टर से they determine, they state determine, as in government determines the prices of various product. The state also reserves to itself the right to keep different prices for the public sector units and private sector unit. अच्छा, गवर्नमेंट ये भी कर सकती है कि पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर यूनिट्स के लिए अलग-अलग वो क्या कर ले, प्राइसेस रख ले। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप गवर्नमेंट रन बसेस में जाते हो, है ना, जो एस टी महामंडल मतलब स्टेट ट्रांसपोर्ट्स रहते हैं उनकी बसेस में जाते हो तो वहां पे आपको थोड़ी प्राइसेस कम लगती है। आप पब्लिक सेक्टर एज इन प्राइवेट सेक्टर की बसेस में जाते हो, जो लग्जरी बसेस या जो ट्रेवल्स होती है उसमें जाते हो तो आपको उसमें प्राइसेस क्या लगती है, अलग लगती है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे दोनों की प्राइसेस सेम रहेंगी और गवर्नमेंट फोर्स करेंगी प्राइवेट सेक्टर की तो तुम भी वही प्राइस रखो जो हम रख रहे हैं। नहीं, गवर्नमेंट बोलती तुम अपना अलग रखना अलग रखो, हम ये रखेंगे, हमको बगैर लोगों का भला करना है। The state may also fix the prices of certain essential commodities. हाँ, यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छी रहती है मिक्स्ड इकोनॉमी में कि यहाँ पे कॉमन मैन को ध्यान में रखा जाता है और उसके साथ साथ कुछ जो असेंशियल कमोडिटीज है उनकी प्राइसेस गवर्नमेंट खुद क्या करती है, डिसाइड करती है, ताकि कॉमन मैन को उसकी वजह से क्या ना हो, नुकसान ना हो। जस्ट लाइक एग्जाम्पल दिया है petrol LPG prices in India. अब देखा जाए तो तुम बोलोगे सर मजाक कर रहे हो क्या, पेट्रोल वेट्रोल तो कितना महंगा है और सब गवर्नमेंट ने टैक्सेस लगा लगा के महंगा कर रखा है, ठीक है। हाँ ठीक है, बट गवर्नमेंट बोलती है नहीं हम मिक्स्ड इकोनॉमी में एसेंशियल चीज़ें की प्राइसेस खुद डिसाइड करेंगे ताकि वो कॉमन मैन का उसकी वजह से क्या हो सके, भला हो सके, क्योंकि वो जो चीज़ें कॉमन मैन क्या करता है, यूज़ करता है। ऐसा उनका बोलना है, मेरा नहीं, है ना। तो मेरे को मत क्वेश्चन करना कि सर ऐसा क्यों, ऐसा तो होता नहीं है, भाई वो बोल रहे हैं। Thus, there is a dual system of pricing in mixed economy. Paper में अगेन क्वेश्चन पूछा जाता है कि ड्यूअल प्राइसिंग कहाँ पे होता है। ड्यूअल प्राइसिंग होता है मिक्स्ड इकोनॉमी में। यहाँ पे गवर्नमेंट भी कुछ चीज़ों की प्राइस सिलेक्ट, ड्यूअल मतलब गवर्नमेंट भी कुछ चीज़ों की प्राइस डिसाइड करती है, जस्ट लाइक एसेंशियल कमोडिटीज, ठीक है, और प्राइवेट सेक्टर अपने हिसाब से मार्केट फोर्स और डिमांड के हिसाब से भी प्राइसेस को क्या करता है, प्रॉपरली डिटरमाइन करता है।
सो एक बार चारों पांचों पॉइंट्स हमने देख लिया, आपने पढ़ के आए होंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये यहाँ पे मेरा लेक्चर आज का समझ में आ रहा होगा। चिल्लर है मतलब अभी। Thus the mixed economy seeks to include, मतलब जो मैंने बोला मिक्स्ड इकोनॉमी ये चाहत करता है कि जो बेस्ट फीचर है both market economy as in capitalist और control economy as in socialist, उनको क्या कर ले, इन्वॉल्व कर ले, while excluding the demerits of both. यानी दोनों के डीमेरिट्स को हटाते हुए सिर्फ मेरिट्स मेरिट्स दोनों के क्या कर ले, वो इन्वॉल्व कर ले, दोनों के मेरिट्स अपने अंदर इन्वॉल्व कर ले ताकि डीमेरिट्स जो है दोनों के वो पूरी तरीके से क्या हो जाए, हट जाए। ये इसका मेन पर्पज रहता है। Three sectors in a mixed economy, private sector जो मैंने आपको ऑलरेडी समझाया, पब्लिक सेक्टर, जॉइंट सेक्टर, एक बार हम यहाँ पे भी देख लेते हैं। प्राइवेट सेक्टर की अगर हम बात करें तो private sector production and distribution are manage and control by private individual और group of individual, group as in companies, private और पब्लिक लिमिटेड कंपनीज, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। तो यहाँ पे प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, उनको कंट्रोल करना, उनको मैनेज करना, ये किसका काम होता है? प्राइवेट इंडिविजुअल्स की अगर फर्म है तो वो लोग करेंगे, पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनरशिप फर्म करेंगी, ग्रुप एज इन या कंपनी है तो कंपनीज करेंगे, मतलब प्राइवेट सेक्टर कर रहा है। Here industries are based on self interest and profit motive. बिल्कुल प्राइवेट सेक्टर जो है वहाँ पे इंडस्ट्रीज जो है वहाँ पे प्रॉफिट मोटिव ही होता है। भले हम मिक्स्ड इकोनॉमी में काम कर रहे हैं, लेकिन अगर मिक्स्ड इकोनॉमी में आप प्राइवेट सेक्टर की बात करोगे तो प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे वर्क करता है जस्ट लाइक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में क्या वर्क होता है, मतलब वो अपने सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट के बारे में सोचेगा, उसको कोई लेना देना नहीं है कि इसमें लोगों का भला हो रहा है या नहीं हो रहा है। Right to private property exist and personal initiatives to given full scope, मतलब यहाँ पे पर्सनल इनिशिएटिव्स को भी पूरा स्कोप, अ, पूरा मौका दिया जाता है, और साथ ही साथ जो यहाँ पे प्राइवेट प्रॉपर्टीज है वो प्राइवेट के पास भी रहती है, ऐसा नहीं कि सारी प्रॉपर्टीज गवर्नमेंट के पास ही रहेंगी। बट अगर मैं पब्लिक सेक्टर की बात करता हूँ तो industries in this sector are not primarily profit oriented but are set by the state for the welfare of the community. Example के तौर पे रेलवेज, रेलवेज पब्लिक वेलफेयर के लिए बनाई गई है ताकि तभी गवर्नमेंट के हाथ में है काफ़ी टाइम से, भले लॉस में है, कई साल से रेलवे लॉस में थी, अभी अभी कुछ सालों से प्रॉफिट में है, उसके पहले तो कई सालों तक लॉस में थी, पर गवर्नमेंट ने कभी ऐसा नहीं सोची कि मैं उठा के बंद कर देती हूँ रेलवे को, नहीं करी, क्योंकि उसको मालूम है कॉमन मैन की नीड है, आम जनता की रेलवे नीड है, भले हमको नुकसान हो रहा है लेकिन हमको फिर भी चलाना पड़ेगा, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं क्योंकि उनका मोटिव ही नहीं है प्रॉफिट का। Are you getting my point? In this sector both government and private have equal access and joint hands to produce a commodity le-, uh, leading to the establishment of joint. यहाँ पे दोनों का राइट्स रहते हैं, दोनों के पास पावर रहते हैं। However, private sector may be regulated by the government directly and indirectly in, by a number of policy instrument. हाँ, एक चीज रहती है यहाँ पे थोड़ी सी मिक्स्ड इकोनॉमी में, बहुत सारी ऐसी बातें रहती है यहाँ पे जो बातों के ध्यान, बातों में, अ, जो चीज़ों में गवर्नमेंट कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्राइवेट एंटरप्राइजेस को क्या करती है, रेगुलेट करती है। यानी मतलब सब पूरी तरीके से इंटरफेयर नहीं करती है, लेकिन प्रॉफिट के चक्कर में वो लोग कहीं सामने वाले कस्टमर और कंज्यूमर का भ-, नुकसान ही कर, बहुत ज़्यादा ही नुकसान कर दे या एक्सप्लॉइट ही करना चालू कर दे, ऐसी चीज़ें ना हो, इसीलिए थोड़ी पॉलिसीज बना के गवर्नमेंट क्या करती है, प्राइवेट सेक्टर का ध्यान रखती है। यानी गवर्नमेंट सेक्टर ये बोलती है एग्जाम्पल के तौर पे कि आप एमआरपी से ज़्यादा नहीं बेच सकते, तुम एमआरपी डिसाइड करो और आप एमआरपी से ज़्यादा नहीं बेच सकते। MRP is not minimum retail price, MRP is maximum retail price. अब यहाँ पे क्या हो गया, एमआरपी डिसाइड किसने किया, प्राइवेट सेक्टर ने। तुमने डिसाइड किया ना प्राइस, तुम्हारी प्राइस फाइनल है ना एमआरपी, तुम इससे ज़्यादा नहीं बेच सकते। अब कुछ लोग क्या करते, एमआरपी डिसाइड करते मैक्सिमम रिटेल प्राइस, और प्राइवेट सेक्टर वाले कई बार गुड्स एमआरपी से ज़्यादा में बेच देते। तो गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी, एक कानून बना के रखी हुई है कि आप चाह के भी एमआरपी से कभी ज़्यादा में गुड्स नहीं बेच पाओगे, अगर बेचते हो तो उसके अगेंस्ट में आपको क्या लगेंगी, पेनल्टीज लगेंगी, आपको जेल हो सकती है, बहुत सारी फैक्टर्स है। तो it is one of the example कि यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, कहीं ना कहीं कुछ पॉलिसी मैटर्स, कुछ पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स या कुछ लॉज बना के प्राइवेट सेक्टर का ध्यान रख रही है कि कहीं प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा प्रॉफिट कमाने की लालच में लोगों का नुकसान ना कर दे, लोगों को, कस्टमर्स को एक्सप्लॉइट ना कर दे। दूसरा, कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट ना करे, इसीलिए कंज्यूमर कंप्लेंट्स दर्ज कराने के लिए कंज्यूमर कंप्लेंट हेल्पलाइन, कोर्ट्स ये खोले हुए हैं ताकि कंज्यूमर का राइट अफेक्ट ना हो। तो ऐसी बहुत सारी पॉलिसीज है जो पॉलिसीज की मदद से कहीं ना कहीं गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर को पूरी तरीके से नहीं but in the right sense क्या करती है, रेगुलेट करती है sector. Are you getting my point? Next आ जाता है मिक्स्ड इकोनॉमी की मेरिट्स, क्या फायदे हैं। इकोनॉमिक फ्रीडम मिलती है, राइट टू प्राइवेट प्रॉपर्टी यहाँ पे मिलती है ताकि वर्क और कैपिटल फॉर्मेशन हो सके। कंज्यूमर सोवरेनिटी है यहाँ पे बहुत हद तक, फ्रीडम ऑफ चॉइस भी है। आज आप इंडिया में रहते हो तो आपको मालूम है कि आपकी जो पसंद की चीज़ें हैं कहीं ना कहीं वो मार्केट में मिलती है, आप वो खरीदते हो, कोई आपके ऊपर जोर जबरदस्ती नहीं हो रही है, नहीं आपको यही खरीदना पड़ेगा, यही बनता है, इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे फ्रीडम ऑफ चॉइस भी एग्जिस्ट करती है। मतलब इसके मेरिट डीमेरिट पढ़ो या ना पढ़ो एक ही बात है, वो दोनों के मेरिट्स पढ़ लो, इसके मेरिट्स आ जाएंगे, खत्म होगी बात। फिर भी हम पढ़ते हैं। There are appropriate incentives for innovation also, क्योंकि यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर भी एग्जिट कर रहा है तो यहाँ पे इनोवेशंस के लिए, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस के लिए इंसेंटिव्स भी दिए जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या करें, न्यू इनोवेशन, न्यू इनोवेशंस वगैरह करें। यहाँ पे रिस्क लिया जाता है, बिल्कुल एंटरप्राइज रिस्क लेती है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर तो यहाँ पे पूरी तरीके से देखा जाए तो जितना वो रिस्क लेंगी उतना उसको क्या होगा, फायदा होगा। तो इसीलिए प्राइवेट सेक्टर प्रॉफिट कमाने के इंटेंशन से यहाँ पे रिस्क वगैरह भी लेती है। Price mechanism and competition forces both operating in a private sector Promoting efficient decision and better allocation. अब क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन बहुत रहता है तो प्राइस मैकेनिज्म और बाकी चीज़ें जो है वो उसके ऊपर प्रॉपर तरीके से ध्यान रखा जाता है। मतलब क्यों प्राइवेट सेक्टर में ऐसा थोड़ी ना है कि एक ही प्लेयर है, प्राइवेट सेक्टर में हज़ारों प्लेयर्स है, और जब प्राइवेट सेक्टर में हज़ारों प्लेयर्स है, इतने सारे प्लेयर्स है, तो कहीं ना कहीं इतने सारे प्लेयर्स होने के वजह से प्राइवेट सेक्टर जो इकोनॉमी है, प्राइवेट सेक्टर जो है हमारे कंट्री का, आप बात समझ रहे हो, जो प्राइवेट सेक्टर है, है ना, उनके बीच में आपस में कंपटीशन क्रिएट हो जाता है। अगर तू ढंग से सर्विसेज नहीं देगा, तू ढंग से गुड्स नहीं देगा, तू प्रॉपर तरीके से चीज़ें प्रोवाइड नहीं करेगा, तो कस्टमर तेरे पास दोबारा आएगा ही नहीं, कस्टमर दूसरे के पास चले जाएगा। तो ये बात को कंपटीशन होने की वजह से जो क्या नाम है आपका, जो प्राइवेट सेक्टर है वो क्या करता है, प्रॉपर तरीके से कस्टमर को हैंडल करता है, और रिसोर्स एलोकेशन जो होता है वो बेटर तरीके से होता है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पे प्रॉफिट तो कमाना है ना। There are advantages of economic planning, economic planning और प्लान प्रायोरिटीज का एडवांटेज मिलता है यहाँ पे भी। There is a comparatively greater economic and social equality. यहाँ पे देखा जाए तो इकोनॉमिक इक्वालिटी भी रहती है और सोशल इक्वालिटी भी रहती है। अब देखा जाए तो दोनों का मिश्रण है, मतलब ऐसा नहीं होता है कि यहाँ पे सोशल इक्वालिटी, इक्वली, सोशल इक्वालिटी ज़्यादा है या इकोनॉमिक इक्वालिटी ज़्यादा है, नहीं, दोनों चीज़ें यहाँ पे इन अ राइट और प्रॉपर सेंस है। Disadvantages of cut throat competition are averted through, हटा दिया जाता है थ्रू गवर्नमेंट लेजिस्लेटिव मेजर, जहाँ पे आप कट थ्रोट कंपटीशन की वजह से जो नुकसान होते हैं वो सब गवर्नमेंट कानून बना के क्या कर देती है, हटा देती है। डीमेरिट्स क्या है, अब जबरदस्ती के डीमेरिट्स चिपकाए हुए हैं, मैं सही बताऊँ तो फिर भी हम पढ़ लेते हैं। Excessive control by the state, इनका बोलना है कि कंट्रोल ज़्यादा रहता है गवर्नमेंट का इस इकोनॉमी में, जिसकी वजह से प्राइवेट सेक्टर को बहुत कंस्ट्रेंट आ जाते हैं, ऐसा इनका बोलना है। Poor implementation of plan by the state authority, हाँ ये पॉइंट वैलिड है कि जो स्टेट अथॉरिटीज है या गवर्नमेंट है जो प्लान्स बनाती है, बना तो लेती है प्लान्स, बट उसका इंप्लीमेंटेशन, उसका एग्जीक्यूशन करने में बहुत ज़्यादा क्या होता है, दिक्कत आती है उन लोगों को, वो लोग प्रॉपर तरीके से उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाते। प्लान्स तो इतने बढ़िया बढ़िया बनाते हैं हमारे कंट्री वाले, इसकी कोई लिमिट नहीं। इट इज जस्ट लाइक आप जो पेपर के तीन महीने पहले एग्जाम का एग्जाम के लिए पढ़ने का टाइम टेबल बनाते हो ना, बिल्कुल उसी तरीके से वो लोग एक नंबर प्लान बनाते हैं। इतना प्यारा प्लान कि भाई मैं तो रैंक ही स्कोर करने वाला हूं इस बार। बट जब इंप्लीमेंटेशन करने की बारी आती है तो तीन दिन तक भी वो प्रॉपरली क्या नहीं होता, तीन महीने का टाइम टेबल इंप्लीमेंट नहीं होता। सेम वैसे ही गवर्नमेंट का हाल है, सेम वैसे ही गवर्नमेंट का हाल है। क्या गंदी टॉन्ट मारी सर आपने? नहीं मतलब मैं तो टॉन्ट, नहीं, तुम्हारी बात, तुम तो टैलेंटेड बच्चे हो, तुम लोग तो पढ़ते, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। Poor performance of public sector, public sector enterprises की जो परफॉर्मेंस रहती है बहुत खराब रहती है, क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट का कंट्रोल रहता है और गवर्नमेंट कंट्रोल के केसेस में जो ऑर्गेनाइजेशंस रन होती है वो ब्यूरो ब्यूरोक्रेट्स वगैरह के थ्रू रन होती है, ठीक है। और उनको मालूम है कि भाई हमारे को तो हर महीने सैलरी मिलना है, काम करो मत करो, जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स है उनको तो मालूम है ये चीज़ें, तो इस वजह से उनका परफॉर्मेंस बहुत क्या है, पुअर हो जाता है। General tendency of the society to prefer private sector. अब ये जनरल टेंडेंसी माइंड में बन गई है कि प्राइवेट सेक्टर अच्छा है रेदर देन गवर्नमेंट। तुमको मैं दो ऑप्शन देता हूँ, तुम गवर्नमेंट की बस में बैठ के जाओ या प्राइवेट सेक्टर की बस में बैठ के जाओ, तुम्हारे पास दोनों दो ऑप्शन है, तुम किसको प्रेफर करोगे? तुम्हारी मजबूरी अगर नहीं होगी ना पैसे से रिलेटेड या कोई और पर्पज से रिलेटेड, तो तुम प्राइवेट को ही प्रीफर करोगे रादर देन गवर्नमेंट को। ये छोड़ो ना भाई, स्कूल की बात ले लो ना तुम, तुम public sector school, uh, uh, public sector government run school में जाते हो कि प्राइवेट स्कूल्स में जाते हो? मजबूरी है तभी तुम कहाँ जाते हो, गवर्नमेंट स्कूल में जाते हो कि फीस नहीं लगेंगी वगैरह वगैरह, जिनकी मजबूरी है बिच-, ब-, बच्चों की। लेकिन जहाँ पे जिनके पास ऑप्शन है, चॉइस है, वो लोग किसको प्रीफर करते हैं? प्राइवेट सेक्टर को ही प्रीफर करते हैं, because government sector जो है वो प्रॉपर तरीके से प्लान्स को इंप्लीमेंट नहीं करता है, प्रॉपर तरीके से वहाँ पे चीज़ें नहीं होती है, कामकाज नहीं होता है, आप सबको ये बात अच्छे से मालूम है। और इसी वजह से यहाँ पे इकोनॉमिक डिसीजन जो होते हैं, यहाँ पे पैसे से इकोनॉमिक है, पैसे से रिलेटेड डिसीजन जो होते हैं उसमें अनड्यू क्या होता है, डिले होता है। Wastage of resources due to same product and services being produced and served in both private and public sector. अब कहीं ना कहीं यहाँ पे रिसोर्सेज का वेस्टेज होता है, इनका बोलना है, बोले क्योंकि जो रिसोर्सेज की मदद से जो पर्टिकुलर गुड्स बनाए जाते हैं वो प्राइवेट सेक्टर भी बनाता है, ये बात सही भी है, और वही चीज़ पब्लिक सेक्टर भी बनाती है, दोनों बनाते हैं। कहीं ना कहीं अगर दोनों मिलके काम करे तो बहुत अच्छे से काम होगा, बट वही चीज़ प्राइवेट सेक्टर में भी बनाई जाती है, वही चीज़ पब्लिक सेक्टर में भी बनाई जाती है, तो रिसोर्सेज का बहुत ज़्यादा क्या होता है, वेस्टेज भी होता है। हाइयर रेट्स ऑफ टैक्सेशन होता है यहाँ पे भाई, यस ये तो फैक्ट है। मैक्सिमम थर्टी परसेंट टैक्स है, बट बोलने के लिए एग्जीक्यूटिव में आओगे तो, एग्जीक्यूटिव बोला सॉरी, इंटर में आओगे तो, तो आपको बताऊंगा मैं इंटरमीडिएट लेवल पे, तो आप पढ़ोगे कि भाई वहाँ पे जो टैक्सेशन लेवल है वो कहीं ना कहीं forty three, forty four percent तक भी जाता है कई केसेस में। है ना, तुम सौ रुपये कमा रहे हो तो तुमको फोर्टी थ्री परसेंट टैक्स देना है। सर मैक्सिमम तो थर्टी परसेंट टैक्स है ना, आप कुछ भी बता रहे हो क्या? देखना ना जब पढ़ोगे तब मालूम पड़ेगा, जब निकालना सीखोगे। अभी बात करके क्या फायदा है। Lack of efficiency, corruption, favouritism state authorities में रहता है, ये सब तो मेरे से अच्छे आप जानते हो, एंड पब्लिक सेक्टर में रहता है। डिसअप्रोप्रिएट ग्रोथ और private sector in case of government initiatives are not properly directed. भाई कुछ केसेस ऐसे होते हैं, कुछ प्राइवेट सेक्टर एकदम निगलेक्ट हो जाते हैं, जहाँ पे गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स प्रॉपरली डायरेक्ट नहीं होते, उस वजह से जो प्राइवेट सेक्टर होता है कई जगह उसका भी नुकसान हो जाता है। खास काम का पॉइंट नहीं है, इरेलीवेंट है। Are getting my point? So this is all about what? This is all about first chapter mixed economy. देखा जाए तो इसमें खास रिवीजन के लिए पॉइंट्स नहीं है, बट हम स्टिल एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपके दिमाग में ये चीज़ अच्छे से बैठ जाए।
ठीक है, इसको थोड़ा अलग तरीके से रिवाइज कराता हूँ मैं। There are four central economic problems. अच्छा, यहाँ पे वो मिक्स्ड इकोनॉमी में वो सोलू-, उस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेंगे एक बार बता दो जरा थोड़ा सा। What to produce, क्या प्रोड्यूस करोगे मिक्स्ड इकोनॉमी में? सर यहाँ पे दोनों प्रोड्यूस होगा, यहाँ पे दोनों प्रोड्यूस होगा, प्रॉफिट वाला भी और कंज्यूमर वेलफेयर वाला आइटम भी, और उन दोनों के लिए यहाँ पे रिसोर्सेज क्या करी जाएंगी, आपस में बांटी जाएंगी। ठीक है, how to produce, दोनों चीजें यूज होंगी सर, लेबर भी यूज करेंगे, कैपिटल भी यूज करेंगे, क्योंकि प्रॉफिट भी कमाना है और दूसरा अनएम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट नहीं होने देना है। किसके लिए बनाएंगे सर? दोनों के लिए बनाएंगे, गरीब के लिए बनाएंगे, अमीर के लिए बनाएंगे, भला भी करना है, प्रॉफिट भी कमाना है। फ्यूचर के लिए रखेंगे क्या? हाँ, बहुत चीजें यहाँ पे फ्यूचर के लिए बचा के रखी जाएंगी। These are the answer. Capitalist में आंसर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी एक बार रिवाइज कर लेते हैं भाई। चार क्वेश्चन थे, what to produce, how to produce. Capitalist economy में राइट ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी होता है। मैं थोड़ा सा तीनों को ना एक बार कंबाइंड में रिवाइज कराता हूँ थोड़ा सा, तो आपको क्लियरिटी समझ में आएगा। ऐसा फिर से ऐसा रिवाइज कराऊंगा तो मजा नहीं आएगी। तीनों को कंबाइंड रिवाइज कराता हूँ। प्राइवेट प्रॉपर्टी का राइट कहाँ पे होता है? कैपिटलिस्ट में। क्या, अ, सोशलिस्ट में बहुत रेयर, बहुत मिनिमम प्राइवेट प्रॉपर्टी का इन्वॉल्वमेंट होता है। मेजर चंक जो है वो किसके पास है? गवर्नमेंट के पास है। मेजर चंक जो किसके पास है? गवर्नमेंट के पास है। इसीलिए वहाँ पे कलेक्टिव ओनरशिप बोली जाती है। वहाँ पे क्या बोली जाती है? Collective ownership. Collective ownership as in कि वहाँ पे प्राइवेट और, अ, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा, अ, दोनों है, बट प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट बहुत छोटा सा है। छोटी मोटी फर्म्स, वर्कशॉप्स, इनसे रिलेटेड चीज़ें प्राइवेट वर्क वहाँ पे होती है। अदरवाइज सोशलिस्ट में प्राइवेट सेक्टर का बड़ा रोल नहीं होता है। फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज, यस, यहाँ पे फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज है, आप जो चाहो वो मर्जी से अपनी क्या कर सकते हो, चीज़ें बना सकते हो। बट आप सोशलिस्ट की बात करोगे तो फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज सोशलिस्ट में एग्जिस्ट नहीं करता है। ठीक है, फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज यहाँ पे नहीं एग्जिस्ट करता है। यहाँ पे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, यहाँ पे सोशल इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। कंज्यूमर सोवरेनिटी कैपिटलिस्ट में होती है, सोशलिस्ट में कंज्यूमर सोवरेनिटी सवाल ही पैदा नहीं होता। कंज्यूमर सोवरेनिटी का मतलब क्या होता है कि आप फ्री हो स्पेंड करने के लिए, जो चीज़ आपको चाहिए, जैसी आपको चाहिए वो चीज़ आप क्या कर सकते हो, परचेस कर सकते हो। ठीक है, बट ये चीज़ कहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती है, सोशलिस्ट में। बट मिक्स्ड की अगर मैं बात करूँ तो मिक्स्ड में प्राइवेट प्रॉपर्टी का भी इन्वॉल्वमेंट है, पब्लिक प्रॉपर्टी का भी इन्वॉल्वमेंट है, जॉइंट का भी इन्वॉल्वमेंट है। Are you getting my point? तो अगर मैं मिक्स की बात करूँ तो मिक्स में ये तीनों चीज़ों का क्या है, इन्वॉल्वमेंट है। इसीलिए वहाँ पे को एग्जिस्टेंस ऑफ क्या बोला जाता है, private and public enterprise बहुत बोला जाता है। मिक्स्ड इकोनॉमी में कहीं ना कहीं yes it is a fact कि मिक्स्ड इकोनॉमी में कहीं ना कहीं, अ, आपका कंज्यूमर सोवरेनिटी रहती है, फ्रीडम ऑफ चॉइस रहती है, क्योंकि वहाँ प्राइवेट सेक्टर भी एग्जिस्ट करता है। सोशो इकोनॉमिक एक्टिविटीज, मतलब पहले सोशल के बारे में सोचेंगे, बाद में इकोनॉमिक के बारे में सोचेंगे, ये चीज़ सोशलिस्ट में है, मिक्स्ड में भी नहीं है, कैपिटलिस्ट में भी नहीं है। प्रॉफिट मोटिव यहाँ होता है, वहाँ सोशलिस्ट मोटिव होता है, और वहाँ पे दोनों मोटिव्स होते हैं। कंपटीशन एग्जिस्ट करता है कैपिटलिस्ट में बहुत ज़्यादा हद तक, सोशलिस्ट में कोई कंपटीशन नहीं है, गवर्नमेंट कंट्रोल्ड इकोनॉमी है, बात ही खत्म होगी। लेकिन मिक्स्ड में कहीं ना कहीं कंपटीशन भी एग्जिस्ट करता है, फेयर कंपटीशन एग्जिस्ट करते हैं basically. Are you getting my point?
और मेरिट डीमेरिट तो आप लोग मेरे से अच्छे से जानते ही हो, तो उसको डिस्कस करके आपका मतलब, मतलब नहीं, आप लोग पढ़ लोगे, आई होप सो, ठीक है। फिर भी अगर आपको लगता है तो मैं और करवा दूंगा रिवीजन, बट एक बार आप पहले पढ़ लो अच्छे से तो आपको क्लियरिटी से समझ में आएगा। वैसे बेसिक जो क-, कंटेंट था उस चैप्टर का हमने पूरा पार्ट वन ए और पार्ट वन बी ये अच्छे से कर लिया है। और आपको अगर रिवीजन करना है फिर से पार्ट वन ए का, तो जो रिवीजन लेक्चर है उसको वापस से देख लेना एक बार, वन ए पहले पढ़ लेना, फिर रिवीजन करने के लिए वो पार्ट वन ए देख लेना, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा। और उसके बाद फिर आप एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए क्या हो, फ्री हो, बिल्कुल एमसीक्यू सॉल्व करो, जितने चाहे उतने एमसीक्यू सॉल्व करो। कुछ बच्चों के ये क्वेश्चन मेरे को बहुत बार आते हैं जब उनके ये एमसीक्यू सॉल्व हो जाते हैं, क्या सर ये सफिशिएंट है, क्या सर जो आपने इतने सारे एमसीक्यूज प्रोवाइड करे गए हैं, मैंने मतलब कितने करे हैं बताऊँ, हम्म, 84 कितने हैं यहाँ पे, 84 प्लस दो जगह पे दिए हुए हैं, 42, अ, अप्रोक्सीमेटली 130 140 एमसीक्यूज मैंने फर्स्ट चैप्टर के दिए हैं। तो क्या बच्चे बोलते हैं सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है सर, इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत है? नहीं, बट जो तरीके से मैंने एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए बोला है वो तरीके से अगर तुम सॉल्व करोगे, ऐसा नहीं है कि एक बार ये एमसीक्यू सॉल्व कर लिया तो दोबारा इसको उठाना ही नहीं, ये बच्चों की मेंटालिटी बन जाती है, अभी इससे कर लिया बाद में दूसरी बुक से करूंगा, अभी इससे थ्योरी पढ़ लिया फिर मॉड्यूल से पढ़ लूंगा। थ्योरी सब्जेक्ट में एक चीज़ कांस्टेंट रखो, जो बुक से पढ़ रहे हो वही बुक से एग्जाम तक आपको पढ़ना है, क्योंकि उसमें आपकी मार्किंग है, उसमें आपकी पिक्चर मेमोरी क्रिएटेड है, ठीक है, सारी चीज़ें हैं जो आपको पेपर में बहुत ज़्यादा हद तक क्या करेंगी, हेल्प करेंगी। और एमसीक्यूज भरपूर मैं दे रहा हूँ, ये कर लो। एग्जाम के 2 महीने पहले, 1 महीने पहले जब कोर्स खत्म हो जाएगा हमारा, जब अच्छे से, फिर तुम्हारे ये एमसीक्यूज 2-3 बार सॉल्व हो चुके होंगे, क्योंकि जो तरीके से मैं इसको करवा, करने को बोला है, अलग से पेपर में सॉल्व करने को एमसीक्यूज बोला है, यहाँ टिक ना करते हुए, वो तरीके से अगर तुम करोगे तो ये एमसीक्यू हमेशा नहीं रहेंगे। सो 2-3 बार अगर बुक के एमसीक्यू सॉल्व हो गए, पढ़ के हो गया अच्छे से, तो उसके बाद आखिरी में आप scanner as a revision purpose use कर सकते हो। But at this point of time, ये मोमेंट पे no need for that, it is more than enough, more than sufficient. एक एक कंटेंट के ऊपर एक एमसीक्यूज दिए हुए हैं मैंने। बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स, इसके ऊपर एमसीक्यूज है, स्केरसिटी, इसके ऊपर एमसीक्यूज है, बिजनेस इकोनॉमिक्स, इसके ऊपर एमसीक्यूज है, सेंट्रल प्रॉब्लम्स, इसके ऊपर एक एमसीक्यूज है, कैपिटलिस्ट सोशलिस्ट मिक्स, इसके ऊपर एमसीक्यूज है। मतलब बाइफरगेटेड करके भी दिए हैं और कुछ कंबाइंड वाले भी बातें दी हुई है। तो इतनी सारी चीज़ें देने के बाद, ठीक है, मेरे को नहीं लगता कि और कोई चीज़ की नीड या ज़रूरत है। Are you getting my point? So for today thank you so much guys. अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करके जाना, ठीक है, कमेंट करके बताना कैसा लगा है lecture. Thank you so much for that, ठीक है। एंड, uh, चलो ठीक है, कल मिलते हैं, कल बात करेंगे बाकी। कल न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे आप लोगों का, utility and consumer behaviour, very very interesting chapter, मजा आ जाएगा, मतलब मजा। तो कल मजा करते हैं। Bye bye guys, thank you so much.